हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel SK learning pharmacy में। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Castor oil क्या होता है। इससे पहले वीडियो इससे पहले वीडियो में हमने laxative कैटेगरी के दो ड्रग डिस्कस कर लिए थे कि laxative क्या होता है और उसके दो ड्रग एलोए और रुबार्ब हम डिस्कस कर चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में हम एलो laxative कैटेगरी का तीसरा ड्रग Castor oil को डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए जानते हैं Castor oil के बारे में। Castor oil Castor oil को हम आरंड का एक पेड़ होता है, उसके जो बीज होते हैं उससे हमें Castor oil प्राप्त होता है। तो आइए जानते हैं इसकी पूरी pharmacognosy के बारे में कि इसकी पूरी pharmacognosy क्या होती है। सिनोनियम, उपनाम। Castor oil का जो उपनाम होता है वो रिसिनस ऑयल के नाम से भी हम जानते हैं। बायोलॉजिकल सोर्स, जो Castor oil होता है वह हमें सूखे बीजों से प्राप्त होता है और इसका जो वनस्पतिक नाम होता है वो रिसिनस कॉम्युनिस है। फैमिली, जो Castor oil होता है वो ईपोरबिएसी फैमिली से संबंधित होता है। आइए जानते हैं इसके ज्योग्राफिकल सोर्स के बारे में। ज्योग्राफिकल सोर्स, Castor oil हमें USA, United State of America, Gujarat, Karnataka, Bharat <coughs> आदि से आसानी से प्राप्त हो जाता है। मैक्रोस्कोपिक कैरेक्टर, तो आइए जानते हैं इसके मैक्रोस्कोपिक कैरेक्टर के बारे में। कलर, जो रिसिनस जो रिसिनस ऑयल, इसका मतलब जो Castor oil होता है यह हल्के पीले रंग का होता है। इसकी जो सुगंध होती है एक अपनी सुगंध होती है, इसकी कोई इसकी सुगंध जैसा कोई और ड्रग नहीं होता। टेस्ट, इसका जो स्वाद होता है वो बहुत ही बेकार होता है। शेप, यह गोल आकृति का होता है, इसकी जो आकृति होती है वह गोल होती है। तो आइए अब जानते हैं केमिकल कांस्टेंट के बारे में। इसमें कौन-कौन से केमिकल कांस्टेंट उपस्थित होते हैं जो हमें कब्ज का या किसी और अन्य बीमारी का उपचार करने में सहायता करते हैं। केमिकल कांस्टेंट, रासायनिक तत्व, तो इसमें जो रासायनिक तत्व उपस्थित होते हैं वे ricinoleic acid, isoricinoleic acid, stearic acid और आइसोस्टेरिक एसिड नामक रासायनिक तत्व उपस्थित होते हैं जो हमें कब्ज का उपचार करने में सहायता करते हैं। उपयोग, आइए इसके उपयोग के बारे में भी जानते हैं।
ये Laxative कैटेगरी के ड्रग है तो इनका सबसे पहला उपयोग कब्ज के उपचार में होता है और इसका उपयोग हम हेयर फिक्सर बनाने में भी कर सकते हैं। इसका मतलब हमारे जो बालों में लगाने के जो जेल आते हैं, वो Castor oil की सहायता से ही बनते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस हम इतना ही डिस्कस करेंगे कि Castor oil होता क्या है। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thank you.